हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ यह सबसे कठिन समय नहीं, जो कि एक कविता है और इसकी लिखने वाली हैं जया जादवानी। यहाँ पर इस कविता में जया जादवानी जी ने मनुष्य को कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी हार न मानने की प्रेरणा दी है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक नज़र डालेंगे पाठ पर और पढ़ेंगे कविता की लाइनें। इसके बाद हम आपको बताएंगे पाठ का सारांश और फिर कविता में दी हुई लाइनों का भावार्थ और अंत में पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो चलिए शुरू करते हैं और पढ़ते हैं कविता की लाइनें। तो बच्चों, आप देख रहे हैं ना यहाँ पर हमारे पाठ का नाम क्या है, यह सबसे कठिन समय नहीं। यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ पर जो इसकी लेखिका हैं जया जादवानी, इन्होंने मनुष्य को कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी हार न मानने की प्रेरणा दी है इस कविता में। तो चलिए पढ़ते हैं कविता। नहीं है यह सबसे कठिन समय नहीं, अभी भी दबा है चिड़िया की चोंच में तिनका और वह उड़ने की तैयारी में है। अभी भी झरती हुई पत्ती थामने को बैठा है हाथ एक, अभी भी भीड़ है स्टेशन पर, अभी भी एक रेलगाड़ी जाती है गंतव्य तक, जहां कोई कर रहा होगा प्रतीक्षा। अभी भी कहता है कोई किसी को जल्दी आ जाओ कि अब सूरज डूबने का वक्त हो गया है। अभी कहा जाता है उस कथा का आखिरी हिस्सा जो बूढ़ी नानी सुना रही सदियों से दुनिया के तमाम बच्चों को। अभी आती है एक बस अंतरिक्ष के पार की दुनिया से लाएगी बचे हुए लोगों की खबर। नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं। आपने देखा यहाँ पर कविता को, तो आप एक बार से कविता को फिर से पढ़ सकते हैं। किस प्रकार से यहाँ पर भाव दिया हुआ है आप देख रहे हैं ना। यहाँ पर ये चिड़िया, इसकी चोंच पर एक तिनका है और हर परिस्थिति में संघर्ष करने को तैयार है। यहाँ पर आप फिर से पढ़ें कविता। नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं, अभी भी दबा है चिड़िया की चोंच में तिनका और वह उड़ने की तैयारी में है। अभी भी झरती हुई पत्ती थामने को बैठा है हाथ एक, अभी भी भीड़ है स्टेशन पर, अभी भी एक रेलगाड़ी जाती है गंतव्य तक, जहां कोई कर रहा होगा प्रतीक्षा।
अभी भी कहता है कोई किसी को, जल्दी आ जाओ कि अब सूरज डूबने का वक्त हो गया। अभी कहा जाता है उस कथा का आखिरी हिस्सा जो बूढ़ी नानी सुना रही सदियों से दुनिया के तमाम बच्चों को। अभी आती है एक बस अंतरिक्ष के पार की दुनिया से लाएगी बचे हुए लोगों की खबर नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं। और आप देख रहे हैं बच्चों यहाँ पर इस जो है कविता की लेखिका कौन है? जया जादवानी। आइए इसके बाद यहाँ पर देखते हैं कविता का सारांश। तो बच्चों, आपने अभी कविता पढ़ी और आप जानना चाहते होंगे कि इस कविता में क्या कुछ बताया गया है। तो चलिए यह देखते हैं, यहाँ पर कविता का सारांश पढ़ते हैं और आप भी हमारे साथ पढ़ें। यह सबसे कठिन समय नहीं कविता जया जादवानी जी द्वारा लिखी गई एक प्रसिद्ध कविता है। इसमें आपने मनुष्य को जीवन के कठिनतम परिस्थितियों में हार न मानने की प्रेरणा दी है। चिड़िया अपना घोंसला बनाने के लिए एक एक तिनका इकट्ठा करती रहती है, वह उड़ने की तैयारी में है। गिरते हुए पत्तों को थामने वाला वाले हाथ अभी भी हैं। रेलवे स्टेशनों पर भीड़ है। लोगों को अपनी मंजिल तक पहुंचाने के लिए एक रेलगाड़ी अभी भी तैयार है। लोग सूर्यास्त होने पर अपने प्रियजनों का इंतजार करने के लिए अभी भी बैठे हैं कि सूरज डूबने का समय हो गया है, उनके प्रियजन घर को लौट रहे होंगे। दादी नानी आज भी अपने नाती पोते को कहानियाँ दूर देश में बसे अंतरिक्ष में बसने वालों की सुना रही हैं। अभी भी संसार में गतिशीलता जारी है, अतः निराश होने की जरूरत नहीं। अतः उदाहरणों से प्रेरणा लेकर आगे बढ़ने की जरूरत है। यह सबसे कठिन समय नहीं है। तो बच्चों, इस प्रकार से इस कविता में जो है सारांश के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि क्या कुछ इस कविता में प्रेरणा दी गई है। इसके बाद आइए देखते हैं यहाँ पर कविता का अर्थ। आप ध्यान से यहाँ पर देखें, पहली लाइन क्या थी कविता की? नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं। अभी भी दवा है चिड़ियों, चिड़िया की चोंच में तिनका और वह उड़ने की तैयारी में है। अभी भी झरती हुई पत्ती थामने को बैठा है हाथ एक। अभी भी भीड़ है स्टेशन पर। अभी भी एक रेलगाड़ी जाती है गंतव्य तक, जहां कोई कर रहा होगा प्रतीक्षा। तो बच्चों, इसका अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ होगा कि कवयित्री प्रस्तुत पंक्तियों में लोगों को आशावान बनने की प्रेरणा दे रही है। व्यक्ति को लगता है कि यह सबसे कठिन समय है, उसके बचने की उम्मीद नहीं है, लेकिन फिर भी जीवन में कुछ उदाहरण हैं जिन्हें हम देख सकते हैं। चिड़िया की चोंच में तिनका दबा हुआ है, वह अपना घोंसला बनाने की तैयारी में है। पेड़ से जो पत्तियां गिरती हैं उन्हें भी इकट्ठा करके अपने घर ले जाने के लिए लोग अपने हाथों से थामने के लिए बैठे हैं। लोग अभी भी घर जाने के लिए तैयार बैठे हैं। रेलगाड़ियों पर जाने के लिए स्टेशनों पर भीड़ बैठी है। अपने घर जाने वालों की कोई कमी नहीं है। अभी भी स्टेशन पर अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए एक गाड़ी जाती है, अतः निराश होने की आवश्यकता नहीं। यह सबसे कठिन समय नहीं है। इसके बाद अगली पंक्ति आप देखें। अभी भी कहता है कोई किसी को, जल्दी आ जाओ कि अब सूरज डूबने का वक्त हो गया। अभी कहा जाता है उस कथा का आखिरी हिस्सा जो बूढ़ी नानी सुना रही सदियों से दुनिया के तमाम बच्चों को। अभी आती है एक बस अंतरिक्ष के पार की दुनिया से लाएगी बचे हुए लोगों की खबर। नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं है। तो अर्थ आप देखें इसका किस प्रकार से आप लिखेंगे। प्रस्तुत पंक्तियों में कवयित्री ने आशावादी दृष्टिकोण अपनाते हुए कहा है कि यह सबसे कठिन समय नहीं है। शाम होने पर बाहर जाने वालों का इंतजार आज भी किया जाता है। कोई किसी की प्रतीक्षा कर रहा हो कि घर जल्दी लौट आओ। जीवन अपनी गति से ही चलता रहता है। नानी दादी आज भी पुराने ज़माने से कहानियाँ सुना रही हैं। कहानियों में अंतरिक्ष की कहानियाँ रहती हैं जो कि दूसरी दुनिया के पार की कहानियाँ लाती हैं। दूसरी दुनिया में बसे हुए लोग अभी भी धरती पर संदेश दे रहे हैं। अभी भी मानवता दूसरे ग्रहों पर बची हुई है, अतः सबसे कठिन समय नहीं है। आशा बची हुई है, निराश होने की आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार से बच्चों आपने देखा यहाँ पर हमने आपको यह सबसे कठिन समय नहीं जो पाठ है आपका कविता का, उसका भावार्थ यहाँ पर बताया और साथ में पाठ का सारांश भी। आप चाहें तो आप इसे अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं ताकि आपको पूरा पाठ और पूरी कविता, उसका भावार्थ और सारांश अच्छे से याद भी हो जाए कि इस कविता में क्या कुछ कहा गया है। इसके बाद आइए देखते हैं अब पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। आप भी यहाँ पर देखें और अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं। तो बच्चों आप देख रहे हैं ना यहाँ पर हमारे पाठ का नाम क्या था, यह सबसे कठिन समय नहीं। और हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो आप ध्यान दें यहाँ पर और इन प्रश्नों के उत्तर अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं ताकि आपको अच्छे से याद भी हो जाए। तो चलिए जानते हैं यहाँ पर पहले प्रश्न का उत्तर। आप देखें, पहला प्रश्न क्या है आपके पास? यह कठिन समय नहीं है। यह बताने के लिए कविता में कौन-कौन से तर्क प्रस्तुत किए गए हैं, स्पष्ट कीजिए। तो आप उत्तर कैसे लिखेंगे और क्या लिखेंगे, आइए जानते हैं। यहाँ पर उत्तर होगा, यह कठिन समय नहीं है। यह बताने के लिए कवयित्री ने निम्नलिखित तर्क दिए हैं। आप देखें इन्हें। नंबर एक क्या तर्क दिया है? अभी भी चिड़िया चोंच में तिनका दबाए उड़ने को तैयार है क्योंकि वह नीड़ का निर्माण करना चाहती है। इसके बाद नंबर दो तर्क क्या दिया है? एक हाथ झड़ती हुई पत्ती को सहारा देने के लिए बैठा है। इसके बाद नंबर तीसरा पॉइंट जो है आपके लिए, अभी भी एक रेलगाड़ी गंतव्य अर्थात पहुंचने वाले स्थान तक जाती है। इसके बाद अगला चौथा पॉइंट आपके लिए, नानी की कथा का आखिरी हिस्सा बाकी है। इसके बाद पांचवा तर्क है, अभी भी एक बस अंतरिक्ष के पार की दुनिया से बचे हुए लोगों की खबर लाएगी। और अगला पॉइंट आपके लिए, अभी भी कोई किसी को कहता है कि जल्दी आ जाओ, सूरज डूबने का समय हो चला है। इसके बाद यहाँ पर देखें दूसरा प्रश्न आपके लिए, चिड़िया चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में क्यों है, वह तिनकों का क्या करती होगी, लिखिए। तो आप क्या लिखेंगे इसका उत्तर, आइए जानते हैं। तो बच्चों आप ध्यान दें, यहाँ पर उत्तर होगा आपका, चिड़िया अपनी चोंच में तिनका दबाकर उड़ने की तैयारी में है क्योंकि सूरज डूबने का समय हो चुका है। उसके डूबने से पहले चिड़िया अपने लिए घोंसला बनाना चाहती है। वह तिनकों से अपने लिए घोंसला तैयार कर उसमें अपने बच्चों के साथ चैन से रहेगी। उसका बनाया घोंसला उसके परिवार को सुरक्षा प्रदान करता है। इस प्रकार से आप दूसरे प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। इसके बाद आइए देखते हैं बच्चों, यहाँ पर तीसरा प्रश्न है आपके लिए। यहाँ पर क्या कुछ पूछा गया है आप देखें। यहाँ पर कविता में तीसरा प्रश्न है कि कविता में कई बार अभी भी का प्रयोग करते बातें रखी गई हैं। अभी भी का प्रयोग करते हुए तीन वाक्य बनाइए और देखिए। उसने लगातार निरंतर बिना रुके चलने वाले किसी कार्य का भाव निकल रहा है या नहीं। तो आप कैसे उत्तर लिखेंगे? आपका उत्तर होगा नंबर एक, मुझे अभी भी सिर दर्द है। नंबर दो, गांव में अभी भी बच्चे कई मील पैदल चलकर स्कूल जाते हैं। और नंबर तीन, हम अभी भी अंग्रेजी सीख रहे हैं। तीनों वाक्यों में निरंतरता का भाव निकल रहा है। इस प्रकार से आप तीसरे प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। इसके बाद बच्चों यहाँ पर जो चौथा प्रश्न आपके लिए, आप ध्यान दें यहाँ पर नहीं और अभी भी को एक साथ प्रयोग करके तीन वाक्य लिखिए और देखिए नहीं अभी भी के पीछे कौन-कौन से भाव छिपे हो सकते हैं। आपका उत्तर होगा नहीं। फर्स्ट लिखें आप, नहीं, मेरी परीक्षा की तैयारी अभी भी कम है। सेकंड वाला, नहीं, इमारत का निर्माण अभी भी नहीं हुआ है। और थर्ड वाला लिखेंगे, नहीं, मेहमानों के आने में अभी भी देर है। अभी भी निरंतर चलने वाली प्रक्रिया का बोध कराता है और नहीं से कार्य के न होने का पता चलता है। इस प्रकार से आप चौथे प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद आइए जानते हैं यहाँ पर पांचवा प्रश्न जो आपके लिए है। पांचवा प्रश्न क्या होगा? आप जब भी घर से स्कूल जाते हैं कोई आपकी प्रतीक्षा कर रहा होता है। सूरज डूबने के समय भी आपको खेल के मैदान से घर लौट चलने की सूचना देता है कि घर में कोई आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। प्रतीक्षा करने वाले व्यक्ति के विषय में आप क्या सोचते हैं, अपने विचार लिखिए। तो आप क्या लिखेंगे उत्तर? उत्तर होगा आपका, प्रतीक्षा करने वाले व्यक्ति हमारे प्रियजन ही हो सकते हैं। मेरे तो दिन की शुरुआत और अंत माँ के प्यार से ही होता है। सुबह में प्यार से माथा चूमकर जगाने में माँ का प्यार, नाश्ते में बनी पसंद की चीज़ों में माँ का प्यार, भले बुरे की डांट में माँ का प्यार, सूरज डूबने के साथ खेल के मैदान से घर लौट चलने की सूचना देता माँ का प्यार और जीने का सलीका सिखाता माँ का प्यार, इन सब का कारण यह है कि वह मुझसे विशेष अपनत्व और लगाव रखती है, मेरे सुख दुख और ज़रूरतों को ध्यान में रखती है। इस प्रकार से आप पांचवें प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। इसके बाद आइए जानते हैं यहाँ पर अन्य प्रश्न जो है, इतने ही प्रश्न जो है आपके लिए यहाँ पर दे रखे हैं। पांच प्रश्न हैं बच्चों, यहाँ पर ध्यान दें आप। इसके बाद आपका ये चैप्टर यहाँ पर जो है समाप्त हो जाता है। तो आप इन प्रश्नों के उत्तर जो है अपनी नोटबुक में नोट कर लें और इन्हें अच्छे से याद भी कर लें। तो बच्चों, आज जो हमने पाठ पढ़ा वो क्या था? यह सबसे कठिन समय नहीं, और एक एक कविता थी। यहाँ पर जो है कविता का जो मुख्य उद्देश्य था यहाँ पर क्या था कि मनुष्य को कठिनतम परिस्थितियों में भी हार नहीं माननी चाहिए। यही जो है हमारी जो कवयित्री थी, यानी कि इस कविता की जो लेखिका थी जया जादवानी ने यहाँ पर जो है संदेश दिया है। उम्मीद है कि आपको ये कविता पसंद आई होगी और इसका भावार्थ, सारांश और जो प्रश्नों के उत्तर हमने आपको बताए वो पूरे के पूरे आपके समझ में आए होंगे। तो इसी प्रकार से अन्य पाठों को लगातार आप देखते रहें और कुछ ना कुछ जो है सीखते रहें। तो बच्चों तो बच्चों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आप इसे अच्छे से पढ़ें, याद करें और समझें। आपका दिन शुभ हो।